रीट परीक्षा पेपर लीक मामले को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बड़ा ऐलान किया है। सीएम गहलोत सोमवार को मुख्यमंत्री निवास पर प्रेस वार्ता कर रीट लेवल दो परीक्षा निरस्त करने की घोषणा की है। रीट लेवल एक की प्रक्रिया पूर्ववत जारी रहेगी। गहलोत ने कहा कि लेवल वन और टू मिलाकर पहले बत्तीस हज़ार थी, अब तीस और मिलाएँगे तो कुल बासठ हज़ार भर्तियाँ होंगी। अब शिक्षक भर्ती के लिए दो एग्ज़ाम होंगे। पहले की तरह ही एलिजिबिलिटी टेस्ट लेंगे। वैलिडिटी आजीवन ही रहेगी। विषयवार अलग से एग्ज़ाम करवा आए जाएँगे। एलिजिबिलिटी टेस्ट के बाद भर्ती परीक्षा होगी। हालाँकि परीक्षा कब होगी इसको लेकर कोई घोषणा नहीं की गई। बता दें कि रीट पेपर लीक होने के बाद से ही बीजेपी लगातार परीक्षा निरस्त करने को लेकर धरना प्रदर्शन कर रही थी। रीट 2021 पेपर लीक को लेकर राज्य में विपक्षी पार्टी भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साध रही थी। राज्य के कई स्थानों पर छात्र भी बड़ी संख्या में परीक्षा में हुई धांधली के कारण सरकार के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। छात्रों इस परीक्षा को रद्द करने की मांग कर रहे थे। सीएम गहलोत ने कहा कि एसओजी की जाँच में सामने आया है कि केवल 300 लोगों को ही रीट पेपर लीक मामले का फ़ायदा हुआ है, फिर भी परीक्षार्थियों के परिवार वालों को कोई शंका नहीं रहे, इसके लिए परीक्षा रद्द की गई है और नए सिरे से लेवल दो की परीक्षा होगी।